चोपड़ा है जो किसी ने युटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, मेरे पैरे बच्चों, सबसे पहले आपको येर दोहजार चोईस की हार्दिक सुपकामना है, मैं इस वर से कामना करता हूँ, कि आप अगली बार फर्स्ट येर कि किसी अच्छे मेडिकल कोलेज में मनाएं, आपको इस वर इतना सफल करें कि आपका इस साल एडमिशन हो जाए, और अगली साल दोहजार पत्चीस का फर्स्ट जनवरी आपका किसी अच्छे मेडिकल कोलेज में सेलिब्रेट हो, ये मैं इस वर से कामना करता हूँ, और ऐसा ह होगा ऐसा ही होगा आज इस वीडियो में हम सर्चा करेंगे कि बाकी एर्स की तरह क्या इस साल भी MBBS की सीटें बढ़ेंगी तो कितनी सीटें बढ़ेंगी और इससे कटोफ पर क्या प्रभाव पड़ेगा क्या effect पड़ेगा, क्या cut-off down रहेगी, क्या cut-off अप रहेगी, कितनी सीटें बढ़ेगी, कितनी medical college में seat बढ़ेगी, कितनी states में college में बढ़ेगी, तो इस वीडियो में हम सर्चा करेंगे, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आज की date में जो MBBS की medical colleges हैं, वो 706 medical colleges हैं, इसमें government और private सामिल हैं, हमने ये 3-4 साल में देखा है, कि government medical college की, जो medical government college का increment है, वो काफी ज़्यादा हुआ है, पहले private medical college ज़्यादा हुआ करती थी, लेकिन अभी government medical college की संक्या काफी बढ़ गई है, private medical college कम हैं, तो total government और private मिला के 706 medical colleges हैं, आज की rate में, और total जो सीटे हैं, वन लाक 915 seats हैं, शोरी, वन लाक 9000 15 seats अभी तक हैं, इतने MBBS की सीटे हैं, अब हम इसमें एक बार जो देख लेते हैं, government नहीं जो अनौंस किया है, कि हर एक district में medical college होना चीए, और NMC ने भी recently एक public notice के जरिए दिया है कि 1 million population पर 100 seats होने चीए MBBS की, तो government इसी में अभी प्रियासरत है कि इसको क्रियानवन्त किया जाए, इसके लिए medical college इन 3-4 सालों में काफी medical college खुली हैं, देखते हैं हम 2024 में भी जिस प्रकार से previous year में बढ़ोतरी हुई है, उसी प्रकार से इस बार भी बढ़ोतरी होगी, एक बार हम पहले पुरा देख लेते हैं कि पिछले years में ये दो साल में कितनी बढ़ोतरी हुई है, तो अगर 2022 की बात करें तो 652 medical colleges में 99,263 MBBS की seats थी, अब 2023 में देखें तो 706 medical colleges पे admission हुआ था, जिसमें total admission 1,088,248 MBBS की seats पर हुआ था, अगर increment देखें इसमें तो 2023 में जो पिछली साल increment हुआ था, उसमें 54 medical colleges का increment हुआ था, यानि कि पिछली साल 54 medical colleges नई खुली थी, जिसमें जो seat उंकी बढ़ोतरी हुई थी, 8,985 seats MBBS की increase हुई थी पिछली साल 2023 में, अभी देखा जाए इसमें, तो इसमें जो 54 नए medical colleges open हुए हैं, इनको देखते हुए, इस साल भी इससे ज्यादा medical college open होंगे, यानि कि इस साल की बात करें, तो अभी गौर्मेंट ने recently approved किया है 157 new medical colleges को, एक district में एक medical college अवस्य होना चीए, इन सब को देखते हुए, और जो 1 million population पर 100 MBBS की approved किया है, यानि कि अभी हर एक district में medical college होगी, ओल इंडिया में, इसमें first stage में, जो first phase है, 58 medical colleges open होंगी 20 states में, और ये 24 में ही start होने की possibility है, यानि कि ऐसा माना जा रहा है, इसमें काफी सारे colleges इसमें बनके भी तयार होगे हैं, जैसे UP की बात करें, तो UP के 11 college इस साल run हो जाएंगे, जो पिछली साल होने थे, लेकिन पिछली साल किसी कारणवस नहीं हो पाए थे, लेकिन इस बार वो confirm run होंगे, 11 medical college UP में, 2 medical college बिहार में हैं, इसी प्रकार की college हैं, इसी साल run होने की possibility है, अब second phase जो अगली साल और उससे अगली साल होगा, 24 medical college, 8 state में होने की possibility है, इसके बाद third phase में 75 medical college, 18 state में होने की possibility है, जो 26, 27, 28 तक ये college रन हो जाएंगी, तो ये 157 college जो approved हुई हैं, ये जल्द ही 3-4 सालों के अंदर-अंदर हो जाएंगी run, अब इसमें जो 58 medical colleges इस साल possibility है run होने की, तो इसमें हम देखते हैं कि 20 state से उसमें जो possibility है इस बार run होने की, तो city इसमें तकरिवन 10,000 seats increase होने की possibility है, जिसमें government और private medical college सामिल हैं, इस बार जो काफी बढ़ोतरी होगी, वो government medical college में ही होगी, private medical college बहुत कम open हो रही है, government medical college की संख्या काफी बढ़ रही है इसमें, अब देखे हम 2023 से अभी तक भी 867 seats increase हो चुगी हैं, यानि कि जो पहले counseling हुई थी, और 2023 की और अभी का देखे हम तो medical college तो सेम है, 706 medical college के लिए counseling हुई थी, और 706 medical college ही अभी हैं, लेकिन जो पुराणे medical college हैं, उनमें seats का increment हुआ है, किसी college को improvement नहीं मिली थी, पिछली बार तो वो approve हो गई है, तो ये 867 seats अभी तक increase हो चुकी हैं, जो 2023 की counseling हुई थी उससे अभी तक, और ये total जो counseling स्टार्ट होगी तभी तक 10,000 seats increase होने की possibility है, इस साल भी, यानि कि ये 3-4 सालों में जो government ने medical colleges open किये हैं, उनमें काफी बढ़ोतरी हुई है, और उसी के ratio में इस बार भी medical colleges open होंगी इसमें, अब देख लेते हैं कि MBBS की जब इस साल 58 medical college 20 state में रन हो रहे हैं, तकरिवन 10,000 MBBS की seats increase हो जाएगी, तो cut-off पर क्या effect पड़ेगा, क्या cut-off down जाएगी, या फिर cut-off वैसे ही वैसी रहेगी, तो दोस्तों मैं आपको देखो बिल्कुल भी भ्रम्में नहीं डालने वाला हूँ, मैं यहाँ पर आपको एक कड़वा सच बताने वाला हूँ, कड़वा सच ये है कि इतनी सारी seats increase होने के बाद भी cut-off down होने की possibility नहीं है, तो जब down होने की possibility नहीं है, तो इसमें कुसी की क्या बात है, कि इतनी सारी seats बढ़ रही है, तो हमें फाइदा होगा, इसमें क्या खुसी है, तो इसमें फाइदा हमको ये होगा, कि इतनी सारी अगर seats नहीं बढ़ती है, तो cut-off बहुत ही ज्यादा hike करेगी, तो वो जो increment है cut-off का, वो रुख जाएगा, यानि कि जो पिछली साल जितनी cut-off रही थी, उतनी ही cut-off रहने की possibility है, cut-off down जाने की possibility नहीं है, down जाने की possibility इतनी सारी seat बढ़ने के बाद भी नहीं है, इसका reason ये है, मैंने previous video में भी बताया था, कि online class से जब से start हुई है, तब से ये cut-off high रही है, एक time था, जब cut-off 536, 562, 548, 512 रहा करती थी, और 10-14 साल पहले तो ये जब cut-off रहती थी, 14, 13 में वो जो cut-off रहती थी, वो तो 500 से नीचे भी cut-off रहती थी, लेकिन अभी ये 2-3 सालों में जब से देखने में आया है, 600 से अबोव ये नियरबाई 600 cut-off रही रही है, इसका region मैंने आपको बताया था कि online class से और हर साल student का जो increment है, उसके कारण ये cut-off की बड़ोतरी हो रही है, तो इतने सारी seat जब बढ़ेंगी, 10,000 seats बढ़ेंगी, फिर भी cut-off डाउन नहीं जाएगी, ये सच है, और आपको इसी के level की तैयारी करनी पड़ेगी, आप 610 के अबोव ही cut-off 124 की, मैंने पिछली बार cut-off का वीडियो भी बनाया था कि कितने cut-off रह सकती है, तो काफी सारे student ने ये भी comments किया था कि जब paper ही नहीं हुआ, तो आप cut-off कैसे predict कर रहे हैं, तो cut-off predict करने का मतलब ये ही है, कि students की बड़ोतरी और online classes का craze को देखते हुए cut-off तो बढ़ेगी, लेकिन इतने सारी जब सीटे increase होंगी 10,000, तो cut-off पिछली साल के level पर ही रहने की possibility है, तो ये इसी में कुछी है, कि पिछली साल के बराबर भी cut-off रह जाए, तो ये भी काफी है, नहीं तो ये सारे online classes को और हर साल student के increment को देखते हुए cut-off बहुत ही ज़्यादा high हो सकती है, लेकिन ये सीटे बढ़ने से cut-off level में आ जाएगी, तो आपको तैयारी काभी ज़्यादा करनी है, 650 का score लेके चलना है, target लेके चलना है, और जब आप 650 का target लेके चलोगे, तब आपका selection निश्चित है, तो ये जानकारी थी, अभी आपके पास में चार मैने का समय बचा है, इन चार मैने में आपको महनत करनी है, जितनी ज़्यादा आप महनत करोगे, आप अवज से ही सपल होगे, ये मेरा वादा है, क्योंकि मैंने previous year में student को इन चार मैनों में महनत करके सपल होते देखा है, मैंने admission भी करवाया है students का, तो आपको भी महनत करनी है, और admission लेना है, इस बार चाहिए कुछ भी हो जाए 2024 में, इसी कामना और इसी विश्वास के साथ की आप महनत करेंगे, और आपका अवसे ही admission होगा 2024 में, हम आपसे फिर मिलेंगे, फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं हरसाई चोपड़ा आपसे लेता हूँ विदा, जैह